तुझसे जो मिलके मजा है कहाँ वो गणित के सवालों में है।
नमस्कार साथियों, मैं Sumit Sheoran S S C Kiran chapter wise ninety five hundred plus की सीरीज में आज TIME AND WORK यानी समय और कार्य की अपनी ये थर्ड वीडियो है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। बी और सी मिलकर एक काम को करने में जितना समय लेते हैं, ए उससे तीन गुना अधिक समय लेता है। ए और सी मिलकर उसी काम को करने में जितना समय लेते हैं, बी उससे चार गुना अधिक समय लेता है। यदि तीनों मिलकर उस काम को चौबीस दिन में पूरा कर सकते हैं तो ए अकेले उस काम को करने में कितने दिन लेगा? देखिए भाई, सबसे पहले आपको कंडीशन दी कि बी और सी मिलके जितना टाइम ले रहे हैं, ए उससे तीन गुना ज्यादा टाइम ले रहे हैं। तो इसका मतलब ये है बी और सी की जो क्षमता है वो ए से तीन गुना ज्यादा है। देखिए ए जब इनसे तीन गुना ज्यादा समय ले रहा है तो इसका मतलब बी और सी जो है उनकी क्षमता ए से तीन गुना ज्यादा है। भाई क्षमता और समय एक दूसरे का उल्टा काम करते हैं। तो मैं कहूंगा भाई ए की क्षमता और बी और सी की मिलके क्षमता का अनुपात मैं कह सकता हूं एक अनुपात तीन, क्योंकि ए इनसे तीन गुना ज्यादा समय ले रहा है तो इसकी क्षमता इनसे तीन गुना कम है, या मैं ये कह सकता हूं इनकी क्षमता मिलके ए से तीन गुना ज्यादा है, तो ए की क्षमता एक तो इन दोनों के मिलके तीन। फिर बोला ए और सी की क्षमता जो है, बी जो है वो ए और सी से मिलके जो ए और सी मिलके जो टाइम ले रहे हैं उससे चार गुना ज्यादा टाइम ले रहा है जब बी अकेला काम करता है। तो तो जब बी इनसे चार गुना ज्यादा टाइम ले रहा है तो मैं ये कहूंगा बी की क्षमता इनसे चार गुना कम है, या मैं ये कह सकता हूं कि भाई ए और सी की क्षमता जो है वो बी से चार गुना ज्यादा है। तो मैं यहां से ये कह सकता हूं ए और सी की जो क्षमता है वो बी की क्षमता से चार गुना ज्यादा है, तो मैं कहूंगा इनकी क्षमता चार है तो बी की क्षमता एक है। ठीक है, बी इनसे चार गुना ज्यादा टाइम ले रहा है तो इसका मतलब बी की क्षमता इनसे चार गुना कम है। तो अब देखो भाई, पहले जो मैंने ऊपर इक्वेशन लिखी उसमें भाई ए की क्षमता मैं एक कह रहा हूं और बी और सी की मिलकर तीन कह रहा हूं, तो टोटल कितनी हो गई चार। सेकेंड टाइम में टोटल कितनी होगी चार और एक पांच। अब वही ए बी और सी पहले थे और वही ए बी और सी बाद में है, तो ऐसा तो नहीं हो सकता पहले इन तीनों की क्षमताओं का योग चार आ रहा है और बाद में इन तीनों की क्षमताओं का योग पांच आ रहा है, भाई वो तो बराबर होना चाहिए। तो बराबर मैं कैसे करूंगा, देखो ऊपर तो है एक और तीन मिलके चार, नीचे है चार और एक मिलके पांच, तो ऊपर वाली को मैं पांच से गुणा कर दूं और नीचे वाली को चार से गुणा कर दूं तो ये दोनों ही बीस बीस हो जाएंगे। तो ऊपर वाली को पांच से गुणा करना भाई, मतलब एक को पांच से गुणा करूंगा कितना मिलेगा भाई पांच, तीन को पांच से गुणा करूंगा कितना भाई पंद्रह, इसको चार से गुणा कर दो, चार को चार से गुणा किया कितना सोलह, चार को एक से गुणा किया कितना भाई चार। अब देखो भाई ऊपर बन गया पांच और पंद्रह कितना बीस, और नीचे भी सोलह और चार कितना बीस। अब आप आपस में कंपेयर कर सकते हो अच्छे से कि ऊपर भी इन तीनों की क्षमताओं का योग बीस है और नीचे भी इन तीनों की क्षमताओं का योग बीस है। तो अब आप इनका क्षमताओं का अनुपात निकाल सकते हो। देखो भाई ए बी और सी, इनकी क्षमताओं का अनुपात मैं यहाँ पे लिख देता हूं। देखो इन दो तीनों की मिलकर क्षमता बीस है, ए अकेले की पांच है, मुझे यहाँ पे दिख रही है, तो ए की क्षमता मैंने यहाँ पे लिख दी पांच, बी की क्षमता चार है, यहाँ पे मैंने लिख दी चार, सी की क्षमता निकालनी है तो देखो ए की क्षमता पांच है, ए और सी की मिलके सोलह है, तो सी की कितनी होगी भाई, सोलह में से पांच गए ग्यारह, मैंने यहाँ लिख दिए ग्यारह। या मैं यहां से भी निकाल सकता था, बी और सी की मिलके पंद्रह है, बी की चार है, तो सी की कितनी होगी, पंद्रह में से चार गए ग्यारह, ठीक है, लिख दिया। अब बोला क्या, यदि तीनों मिलके उस काम को चौबीस दिन में पूरा कर सकते हैं, तीनों मिलके चौबीस दिन में कर रहे हैं, तीनों की मिलके क्षमता का योग कितना हो गया भाई बीस, पांच चार और ग्यारह बीस, तो कार्य कितना हो गया भाई, मैं कहूंगा भाई बीस की क्षमता से चौबीस दिन काम कर रहे हैं, तो ये हो गया कार्य। फिर बोला क्या है, तो ए अकेले उस काम को कितने दिन में पूरा करेगा, ए कितना समय लेगा भाई, बीस गुणा में चौबीस कार्य करना है, किस क्षमता से, ए की क्षमता तो पांच है, तो पांच की क्षमता से, तो पांच काट देगा बीस को चार पे, तो उत्तर आ जाएगा छियानवे। सो ऑप्शन बी भाई ninety six is the right answer. चलिए भाई नेक्स्ट, ए और बी मिलकर कार्य को तीस दिन में पूरा कर सकते हैं। उन्होंने बीस दिन तक कार्य किया और तब बी ने कार्य करना छोड़ दिया, शेष कार्य ए ने अकेले और बीस दिन में पूरा किया। यदि ए अकेले उस कार्य को करने में आ, कितने दिन लेगा, ये सवाल है। देखो भाई ए और बी मिलकर किसी काम को कर सकते हैं तीस दिन में, लेकिन उन दोनों ने बीस दिन तक काम किया और फिर बी ने काम करना छोड़ दिया। अगर बी काम करना नहीं छोड़ता बीस दिन के बाद भी, तो ए और बी अगर लगे रहते तो दस दिन और लगते उनको काम खत्म करने में। भाई तीस दिन का काम था, बीस दिन तक तो वो लोग काम कर ही चुके थे, यानी दस दिन का काम बाकी था इनका। मैं कहूंगा दस दिन का काम बाकी था किसका, ए और बी का। लेकिन ये काम किसने किया, सिर्फ ए ने किया, क्योंकि बी तो छोड़ के चला गया। अब ए अकेले ने इसको बीस दिन में पूरा किया, इसी काम को, ये काम ए ने बीस दिन में पूरा किया, तो मैंने लिख दिया बराबर में बीस दिन का काम ए का। ठीक है, यानी जो काम ए और बी मिलकर दस दिन में कर सकते थे वही काम ए अकेले ने बीस दिन में कर दिया। तो यहां से मैं कह सकता हूं भाई दस ए प्लस में दस बी बराबर हो गया बीस ए। यहां से मैं कह दूंगा भाई दस ए बराबर हो गया दस बी। तो ए और बी की क्षमताओं का अनुपात मुझे पता चल गया भाई एक अनुपात एक, यानी इन दोनों की क्षमताएं बराबर थी। देखो तो यहीं पे पता चल रहा था, जब ए और बी मिलके जिस काम को दस दिन में कर रहे हैं, ए अकेला उसको बीस में कर रहा है, तो इसका मतलब ए की क्षमता इन दोनों की क्षमता से आधी है, यानी जितनी ए की है उतनी बी की है। तो ए अकेले उस कार्य को कितने दिन में पूरा कर सकता है, ठीक है भाई। अब ये दोनों मिलके कितने दिन में कर रहे हैं भाई, साठ दिन, ती, तीस दिन में, यानी दोनों साठ साठ में करते थे, तो साठ साठ में करते थे दोनों, जब दोनों ने मिलके किया तो तीस दिन में हो गया, तो इसका आंसर हो जाएगा साठ दिन। ठीक है, या फिर आप ऐसे देख लो, ए की क्षमता एक है, बी की क्षमता भी एक है, तो एक और एक मिलकर क्षमता कितनी हुई दो। इस दो की क्षमता से ये लोग तीस दिन लेते थे, तो कार्य कितना हो गया भाई, साठ। ठीक है, एक और एक दो की क्षमता से तीस दिन लेते थे, तो साठ काम करते थे दोनों मिलके। तो अब ए अकेले को करना है एक की क्षमता से, तो ए कितना समय लेगा भाई? साठ बटा में एक, साठ दिन ही लेगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट। ए तीन बटा चार समय में बी से आधा कार्य करता है, यदि वे मिलकर उस कार्य को अठारह दिन में पूरा करते हैं तो बी अकेले कितने दिन में करेगा? देखो वैसा ही सवाल, तीन बटा चार समय में आधा काम कर रहा है तो पूरा काम करने के लिए तीन बटा चार का दुगना समय लेगा वो, तो तीन बटा चार का दुगना कितना हो गया भाई? तीन बटा दो। यानी ए जो है वो तीन बटा दो समय लेता है बी के मुकाबले, तीन बटा दो समय लेता है बी के मुकाबले। यानी अगर दो समय ले रहा है बी तो तीन समय ले रहा है ए, यानी ए और बी के समय का अनुपात आपको दे रखा है भाई कितना? तीन अनुपात दो। तो मैं कहूंगा इनकी क्षमताओं का अनुपात कितना हो जाएगा भाई? दो अनुपात तीन। देखो ए तीन बटा चार समय में आधा काम कर रहा है तो पूरा काम करने के लिए तीन बटा चार का दुगना समय लेगा, तीन बटा चार का दुगना होता है तीन बटा दो। यानी ए जो है वो उसी काम को करने के लिए जो काम बी ने किया है तीन बटा दो समय लेता है बी के मुकाबले। तो बी अगर दो समय ले रहा है तो ए तीन समय ले रहा है, तो इनकी सम, समयों का अनुपात मिल गया ए का और बी का तीन अनुपात दो, तो मैं कहूंगा क्षमता का अनुपात हो जाएगा दो अनुपात तीन। अब बोला वे मिलके अठारह दिन में पूरा कर सकते हैं, तो अठारह दिन में कितना काम हो रहा है भाई? तीन और दो, पांच की क्षमता से अठारह दिन तक काम, तो काम कितना हो गया भाई? अठारह इंटू पांच, नब्बे यूनिट काम था। अब ये काम किसको करना है भाई? बी अकेले को करना है, और बी की क्षमता कितनी है? तीन। तो मैं कहूंगा इसको मैं बटा तीन कर दूं, कार्य बटा में क्षमता होता है इस समय, कार्य हो गया अठारह गुणा में पांच और क्षमता है बी की तीन, तो कितना समय लगेगा भाई? तीस दिन। सो ऑप्शन डी भाई तीस दिन is the right answer. चलो नेक्स्ट, दो कामगार ए और बी किसी काम को करने के लिए लगाए गए हैं। ए को मिलकर काम करने की तुलना में अकेले काम पूरा करने में आठ घंटे अधिक लगेंगे और बी को मिलकर काम करने की तुलना में अकेले काम करने में साढ़े चार घंटे अधिक लगेंगे। तो यदि दोनों मिलकर काम करेंगे तो कितना समय लगेगा? भाई डिटो वही क्वेश्चन आप पिछली वीडियो में चेक करो, पिछली वीडियो का लास्ट टू लास्ट क्वेश्चन था शायद ये, तो उसके अंदर आपको बताया गया था जब भी ऐसी सिचुएशन हो तो आप क्या करोगे, सीधा रूट लगाओगे और जो एक्स्ट्रा दिन लग रहे हैं उनके मल्टीप्लाई कर दोगे आपस में। तो ए अकेले को आठ दिन ज्यादा लग रहे हैं और जब बी अकेला काम करता है तो साढ़े चार दिन ज्यादा लग रहे हैं, तो साढ़े चार मतलब नौ बटा दो, ये हो गया नौ बटा दो। तो कितना मिल जाएगा आपको ये रूट का छत्तीस, रूट का छत्तीस कितना होता है भाई? छह घंटे। यानी उन दोनों को मिलकर काम करने में लग रहे हैं छह घंटे। ठीक है, ये होता क्यों है ये मैंने पिछली वीडियो में एक्सप्लेन किया था, आप देख लीजिए, उसको पता चल जाएगा भाई ये रूट में हम इसको ऐसा क्यों लिखते हैं। चलिए भाई नेक्स्ट, एक्स बीस घंटे में अस्सी प्रश्नों की कॉपी कर सकता है और एक्स और वाई मिलके सत्ताईस घंटे में एक सौ पैंतीस प्रश्नों की कॉपी कर सकते हैं, तो वाई अकेले बीस प्रश्नों की कॉपी करने में कितना समय लेगा? ठीक है, आसान सा है भाई। देखो एक्स जो है वो बीस घंटे में अस्सी प्रश्न कर रहा है, तो एक घंटे में कितने करेगा भाई? अस्सी बटा बीस कितने? चार पन्ने एक घंटे में। और जब एक्स और वाई मिलके कर रहे हैं तो एक सौ पैंतीस प्रश्न कर रहे हैं सत्ताईस घंटे में, तो एक घंटे में कितना भाई? पांच घंटे पांच पन्ने भर रहे हैं। जब एक्स काम करता है अकेला तो चार पन्ने भरता है भाई एक घंटे में, तो जब एक्स और वाई मिलके काम करते हैं तो पांच पन्ने भरे जाते हैं भाई एक घंटे में, यानी वाई एक पन्ना भर रहा था, एक्स चार भर रहा है और ये दोनों मिलके पांच भर रहे हैं, तो यानी कि वाई एक भर रहा है। तो वाई को अब बीस पन्ने भरने हैं, अब एक घंटे में एक पन्ना भर रहा है तो बीस पन्ने भरने के लिए बीस घंटे लेगा, ऑप्शन ए उत्तर हो जाएगा। ठीक है, यानी कि एक्स भर रहा है चार पन्ने पृष्ठ और वाई भर रहा है एक पन्ना हर घंटे, तो बीस पन्ने भरने के लिए बीस घंटे लगेंगे वाई को। चलो भाई नेक्स्ट, एक्स एक चौथाई काम छह दिन में करता है, तो एक चौथाई जब छह दिन में कर रहा है तो पूरा काम कितने में करेगा भाई? छह चौके चौबीस दिन में, यानी एक्स कर रहा है पूरा काम चौबीस दिन में। हम्म अब वाई शेष काम को बारह दिन में पूरा कर सकता है। अब एक चौथाई तो एक्स ने कर दिया, अब शेष कितना बचा भाई? तीन चौथाई। तो अब देखो वाई जो है वो तीन चौथाई भाग कितने समय में कर रहा है? बारह दिन में। तो पूरा भाग कितने में करेगा भाई? अगर पूरा काम वाई से करवाना हो तो मैं कहूंगा बारह को गुणा कर दूंगा चार बटा तीन से, तो बारह की गुणा चार बटा तीन से कितना मिलेगा भाई? सोलह। यानी वाई करता है उसी काम को सोलह दिन में, अगर वाई से पूरा काम करवाया जाए तो सोलह दिन में करेगा। तो एक्स और वाई मिलके काम को कितने समय में पूरा करेंगे? तो इनका एल सी एम ले लो भाई, कितना? अड़तालीस। तो ये हो गया दो, ये हो गया तीन। तो मेरा उत्तर हो जाएगा अड़तालीस यूनिट काम करना है दोनों को, किस क्षमता से कर रहे हैं? तीन और दो मिलके पांच की क्षमता से। तो मेरा उत्तर हो जाएगा अड़तालीस बटा पांच, जो कि होता है नौ सही तीन बटा पांच। ठीक है भाई, ये रहा ऑप्शन बी, नौ सही तीन बटा पांच दिन लगेंगे। चलो भाई नेक्स्ट, ए और बी मिलकर एक कार्य को तीस दिनों में कर सकते हैं, बी और सी मिलकर बीस दिन में कर सकते हैं। ए कार्य शुरू करता है, पांच दिन तक काम करता है, तब बी उस कार्य को ले लेता है और पंद्रह दिनों तक काम करता है, अंत में सी उसे अठारह दिन में पूरा कर लेता है। तो सी अलग से कार्य करते हुए उस कार्य को अकेले कितने दिनों में पूरा कर सकता है? देखो भाई जो जो डाटा लिखा उसको चिपका दो। ए और बी मिलकर कर रहे हैं तीस दिन में, और बी और सी मिलकर कर सकते हैं बीस दिन में। तो इनका एल सी एम ले लो, कितना हो गया भाई? साठ। इनकी एफिशिएंसी आ गई दो और इनकी आ गई तीन। यानी ए और बी की मिलकर क्षमता रोज अगर दो यूनिट काम कर रहे हैं तो बी और सी मिलकर रोज तीन यूनिट काम कर रहे हैं, और मैंने टोटल काम मान लिया साठ यूनिट। अब देखो भाई, ए ने पांच दिन काम किया, उसके बाद बी ने पंद्रह दिन काम किया, और उसके बाद सी ने अठारह दिन काम किया, और ऐसा किया तो काम पूरा हो गया, यानी साठ यूनिट काम पूरा हो गया। तो देखो ए पंद्रह ए पांच दिन काम कर रहा है, फिर बी पंद्रह दिन काम कर रहा है, तो मैं इस चीज को ये कह सकता हूं क्या कि भाई पांच दिन तक ए और बी दोनों काम कर रहे हैं और उसके बाद बी दस दिन और काम कर रहा है, कह सकता हूं। ठीक है, तो देखो इस चीज को मैं अगर ऐसे लिख दूं, पांच दिन ए का काम प्लस में पांच दिन बी का काम प्लस में दस दिन बी का काम प्लस में दस दिन सी का काम प्लस में आठ दिन सी का काम। ये आपको मन मन में सोचना है। ऐसा क्यों कर रहा हूं मैं? क्योंकि मुझे जो क्षमता दी गई है वो ए और बी की मिलके दी गई है और फिर बी और सी की मिलकर दी गई है। तो मैं देखो इस पंद्रह के मैंने दो टुकड़े कर दिए, पांच और दस, और इस अठारह के भी दो टुकड़े कर दिए, दस और आठ। ऐसा क्यों किया? अब देखो अगले स्टेप में आपको पता चलेगा। भाई पांच दिन का ए प्लस बी का काम प्लस में दस दिन का बी प्लस सी का काम और प्लस में आठ दिन का सी का काम, ये बराबर हो गया भाई साठ यूनिट। ठीक है, ये आपको दिया हुआ था भाई साठ यूनिट काम कर रहे हैं ये तीनों मिलकर। तो देखो ए पांच दिन काम करे, फिर बी पंद्रह दिन काम करे और फिर अठारह दिन सी काम करे। तो मैं इसको ये भी तो कह सकता हूं कि पहले तो ए और बी ने पांच दिन काम किया, फिर बी और सी ने दस दिन काम किया और फिर आठ दिन सी ने काम किया, तब भी तो यही बात बनेगी। अब देखो ए और बी की मिलकर क्षमता कितनी है, दो, तो यहाँ पे मैं दो रख दूं, कितना हो गया भाई पांच दूनी दस, प्लस में बी और सी के मिलकर क्षमता कितनी है तीन, सो दस तिया कितना हो गया भाई तीस, और प्लस में आठ सी कितना मिल गया साठ यूनिट। तो आठ सी कितना आ गया भाई मेरे पास बीस यूनिट। तो सी का मान कितना हो गया भाई बीस में से बीस बटा आठ यानी ढाई यूनिट, यानी सी की जो क्षमता है वो हो गई ढाई यूनिट प्रतिदिन। तो आपसे पूछा क्या गया है, सी अलग से कार्य करते हुए उस कार्य को अकेले कितने दिनों में पूरा कर सकता है। अच्छा ये पूछा था आपसे। तो सी की क्षमता आ गई ढाई और काम करना है उसको साठ, तो सी कितना समय लेगा, मैं कहूंगा साठ बटा में ढाई। ठीक है, साठ बटा में ढाई यानी साठ बटा में पांच बटा दो, कितना मिल जाएगा आपको चौबीस दिन। सो ऑप्शन बी भाई चौबीस दिन is the right answer. चलिए नेक्स्ट, ए और बी दिए गए किसी काम को आठ दिन में कर सकते हैं, बी और सी उसी काम को बारह दिन में कर सकते हैं और ए बी और सी उसे छह दिन में पूरा कर सकते हैं। तो ए और सी द्वारा उस काम को पूरा करने में कितने दिन लगेंगे? देखो भाई ए और बी मिलके इस काम को कर सकते हैं आठ दिन में, बी और सी मिलके कर सकते हैं बारह दिन में, और ए बी और सी जब मिलके कर रहे हैं तो ये लेते हैं छह दिन। तो आठ बारह और छह का एल सी एम चिपका दो भाई कितना चौबीस, तो इसकी क्षमता आ जाएगी तीन, इसकी दो और इसकी चार। इन तीनों के मिलके अगर क्षमता चार है तो बी और सी की दो है और ए और बी की तीन है। और मुझसे पूछा है कि भाई ए और सी मिलके इस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे, तो मुझे ए और सी की क्षमता चाहिए बेसिकली। तो देखो ए बी और सी की मिलके क्षमता जब चार है, ठीक है, और इसमें बी और सी की दो है, तो ए की कितनी बच गई? बी दो बच गई। भाई चार में से बी और सी हैं दो, तो तो यानी ए भी दो रहा होगा, तो ए की क्षमता दो। अब ए की क्षमता दो और ए और बी की मिलकर क्षमता तीन है, तो यानी बी की क्षमता एक होगी इसका मतलब। अब बी और सी की मिलकर क्षमता दो है, बी की क्षमता एक है, तो यानी सी की भी क्षमता एक है, ठीक है। भाई सारी चीजें सेटिस्फाई हो रही हैं। भाई ए की क्षमता दो, बी की एक और सी की एक। अब पूछा गया ए और सी मिलकर इसको कितने दिन में कर देंगे। ए की क्षमता है दो, सी की क्षमता है एक, तो टोटल की क्षमता कितनी होगी इन दोनों की मिलकर तीन। अब तीन की क्षमता से चौबीस यूनिट काम करना है, तो चौबीस यूनिट रोज तीन तीन यूनिट काम करेंगे तो कितने दिन लगेंगे भाई? आठ दिन। तो कितने दिन? ऑप्शन बी आठ दिन is the right answer. चलो भाई नेक्स्ट, पी और क्यू मिलकर एक कार्य को छह दिनों में पूरा कर सकते हैं। क्यू और आर उसको साठ बटा सात दिन में पूरा कर सकते हैं। पी ने कार्य आरंभ किया और तीन दिनों तक कार्य किया, क्यू और आर छह दिनों तक कार्य करते रहे। अब आर और पी द्वारा उस कार्य को पूरा करने में कितने दिनों का अंतर होगा? देखो भाई, पहले आपको कहा भाई पी और क्यू मिलकर कर सकते हैं इसको छह दिन में, फिर बोला क्यू और आर इसको आ, मिलकर कर सकते हैं साठ बटा सात दिन में। तो छह और साठ बटा सात का देखो, जब एल सी एम लेना है तो अभी सात को भूल जाओ, छह और साठ का एल सी एम ले लो, कितना भाई साठ, तो साठ बटा में छह कितना दस, और साठ बटा में साठ बटा सात कितना भाई सात आएगा। यानी P और Q की क्षमता अगर दस है तो Q और R की क्षमता मिलके सात है। अब देखो इसमें नेक्स्ट क्या दिया है, P ने कार्य आरंभ किया और तीन दिनों तक कार्य किया और उसके बाद Q और R छह दिनों तक कार्य करते रहे। तो देखो Q और R की तो क्षमता यहाँ पे दी गई है, तो यहां से तो मैं इसका इस्तेमाल कर सकता हूं। Q और R ने छह दिन तक काम किया, तो Q और R छह दिन तक कितना काम कर देंगे भाई, छह गुणा में सात, बयालीस यूनिट काम कर देंगे। यानी साठ यूनिट में से बयालीस यूनिट तो Q और R ने पहले ही कर लिया, नहीं बाद में किया, यानी कि शुरुआत में अठारह यूनिट काम बच गया था भाई। साठ में से अठारह तो यानी पहले किसने कर दिया था, P ने, और उसके बाद बचा हुआ बयालीस क्यू और R ने किया है आके। तो ये जो अठारह यूनिट P ने किया, कितने दिन लिए थे P ने भाई, P ने लिए थे तीन दिन, तो तीन दिन लिए अठारह यूनिट के लिए, तो अठारह बटा तीन यानी ये छह क्षमता हो गई किसकी, P की। P की एफिशिएंसी आ गई छह यूनिट, ठीक है। तो अब मैं यहां से इन तीनों की एफिशिएंसी निकाल सकता हूं, P की, Q की और R की। P की तो छह आ गई, P और Q की मिलके दस है, P की छह है, तो Q की कितनी भाई चार। अब Q और R की मिलके सात है, Q की चार है, तो R की कितनी भाई तीन, ठीक है। अब आपसे पूछा क्या गया है, R और P उस कार्य को पूरा करने में कितने दिनों का अंतर होगा। भाई R कितने दिन में करेगा इस काम को, मैं यहाँ पे लिख देता हूं R करेगा भाई, R की क्षमता है तीन, तो साठ बटा तीन यानी बीस दिन में। P कितने दिन में करेगा भाई, सी P की क्षमता है छह, तो साठ काम छह की क्षमता से कितने दिन, दस दिन। अब R को लग रहे हैं बीस दिन और P को लग रहे हैं दस दिन, तो अंतर कितना हो गया बीस का और दस का, दस दिन ही अंतर हो गया। सो ऑप्शन टू भाई दस दिन का अंतर होगा P को लगने वाले समय और R को लगने वाले समय में। चलिए भाई नेक्स्ट, यदि बारह बढ़ाई बढ़ाई छह घंटे प्रतिदिन काम करके दो सौ चालीस दिन में चार सौ साठ कुर्सियां बना सकते हैं, तो अठारह बढ़ई आठ घंटे प्रतिदिन काम करके छत्तीस दिन में कितनी कुर्सियां बनाएंगे? भाई वही क्षमता गुणा समय बटा कार्य बराबर कर दो, क्षमता गुणा समय बटा कार्य। अब भाई क्षमता कितनी है भाई, देखो भाई बारह बढ़ाई तो मैंने लिख दिया बारह, रोज छह घंटे तो छह हो गया समय, दो सौ चालीस दिन ये भी समय होता है भाई, बटा में कार्य, कार्य कितना हुआ भाई चार सौ साठ कुर्सियां बनी है तो ये चार सौ साठ हो गया मेरा कार्य, बराबर भाई अठारह बढ़ई तो ये हुए अठारह क्षमताएं गुणा में समय आठ घंटे छत्तीस दिन तक, सो आठ और छत्तीस बटा में कितनी कुर्सियां बनाएंगे, मैंने मान लिया एक्स कुर्सियां बनाएंगे। चलो भाई यहां से एक्स की वैल्यू निकाल लो, करो इसको सॉल्व, क्या निकल रहा है इसमें देखो भाई, पहले तो जीरो से जीरो काट दो, बारह से काटो, बारह काटेगा इस छत्तीस को तीन पे, ठीक है, बारह तिया छत्तीस हो गए। अब देखो आठ तिया चौबीस और ये चौबीस यहां से कट गया, अब क्या बच गया, छह काट देगा इसको तीन पे, सो x का मान कितना आ जाएगा भाई छियालीस गुना में तीन, और छियालीस गुना में तीन कितना होता है एक सौ बत्तीस, सॉरी एक सौ अड़तीस। सो ऑप्शन सी भाई एक सौ अड़तीस is the right answer. चलिए भाई नेक्स्ट, आठ मजदूर प्रतिदिन नौ घंटे काम करके अठारह मीटर लंबी, दो मीटर चौड़ी और बारह मीटर ऊंची दीवार दस दिन में बना सकते हैं। ज्ञात कीजिए कि छह घंटे प्रतिदिन काम करके बत्तीस मीटर लंबी, तीन मीटर चौड़ी और नौ मीटर ऊंची दीवार आठ दिन में कितने मजदूर बना सकेंगे। ठीक है, वही सवाल, क्षमता गुना में समय बटा कार्य बराबर रखना है आपको, क्षमता गुना में समय बटा कार्य। अब देखो भाई क्षमता आठ मजदूर है पहले, तो आठ गुना में, अब समय कितना समय लिया इन्होंने, रोज नौ नौ घंटे काम किया और दस दिन तक, तो समय हो गया नौ गुणा में दस बटा में कार्य, कार्य कितना किया इन्होंने, एक दीवार बनाई है अठारह मीटर लंबी, दो मीटर चौड़ी और बारह मीटर ऊंची, तो मैं कह दूंगा अठारह गुणा में दो गुणा में बारह बराबर। भाई सेकंड केस में क्या कह रहा है भाई, कितने मजदूर लगेंगे, मैंने मान लिया एक्स मजदूर लगेंगे, गुणा में समय कितना, छह घंटे रोज काम करना है आठ दिन तक, तो छह गुणा में आठ और बटा में कार्य, दीवार बनानी है कैसी भाई, बत्तीस मीटर लंबी, तीन मीटर चौड़ी और नौ मीटर ऊंची, सो मैं कह दूंगा बत्तीस गुणा में तीन गुणा में नौ। ठीक है, अब इसको सॉल्व करना है और x की वैल्यू आपको निकालनी है, वही आपका आंसर होगा। चलिए भाई देखिए इसको कैसे करोगे, देखो ये आठ और ये आठ आपस में कट गए, ठीक है। अब देखो ये नौ का दुगना होता है बारह, अब ये देखो दो दूनी चार, चार इस बत्तीस को काट देगा आठ पे। अब तीन का चार गुना होता है बारह, चार इस आठ को काटेगा दो पे, और ये दो इस छह को काटेगा तीन पे, और ये तीन इस नौ को काटेगा तीन पे। तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दस बचा और ये तीन बचा, तो दस गुना में तीन कितना भाई, तीस। ठीक है, ऑप्शन सी तीस is the right answer. अपने हिसाब से इसको काट लेना, तो जैसे भी होगा इसका थर्टी आंसर आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलो भाई नेक्स्ट, ए का दो दिनों का कार्य बी के तीन दिनों के कार्य के बराबर है। देखो भाई, दो दिन का कार्य ए का बराबर है तीन दिन का कार्य बी का, तो मैं ए और बी की क्षमताओं का अनुपात यहां से कह दूंगा भाई तीन अनुपात दो, इनकी एफिशिएंसी, इनकी क्षमताओं का अनुपात। यदि ए उस कार्य को आठ दिन में पूरा करता है तो बी कार्य को कितने दिनों में पूरा करेगा। ए तीन की क्षमता से आठ दिन ले रहा है, तो भाई काम कितना हो गया भाई, तीन गुना में आठ। अब ये काम बी को करना है, तो बी की क्षमता से मैं इस कार्य को भाग दे दूं तो मुझे बी का समय मिल जाएगा। बी की क्षमता कितनी है भाई, दो, तो मैंने इसको बट्टा में दो कर दिया, ये बी को समय लगेगा। कितना हो गया भाई, बारह दिन। भाई ऑप्शन डी बारह दिन is the right answer. ठीक है, एक तो तरीका ये है, दूसरा आप ये देखो, मैं इसको ये भी कह सकता था कि ये इनकी जब क्षमताओं का अनुपात है तो इनके समय का अनुपात इससे उल्टा होगा भाई। ये तीन दो है तो मैं कह दूंगा ये दो अनुपात तीन होगा। ठीक है, समय का अनुपात क्षमताओं के अनुपात का उल्टा होता है, यानी ए को अगर दो समय लग रहा है तो बी को तीन समय लग रहा होगा, और ए को कितना समय लग रहा है भाई, आठ दिन। इस दो की जगह आपको दे रखा है आठ दिन, तो मैं कह दूंगा भाई कितना गुना, चार गुना, तो कह देंगे इस तीन की जगह भी तीन का चार गुना हो जाएगा, कितना दिन, बारह दिन। ठीक है, ऑप्शन बी बारह दिन is the right answer. चलिए भाई नेक्स्ट, जनार्दन किसी कार्य का दो बटा तीन भाग दस दिन में पूरा करता है। भाई जनार्दन दो बटा तीन भाग दस दिन में पूरा कर रहा है, तो पूरा काम कितने दिन में करेगा? मैं दस को गुना कर दूं तीन बटा दो से, कितना मिल जाएगा भाई, पंद्रह दिन। फिर वह उस कार्य का तीन बटा पांच भाग कितने दिन में पूरा करेगा? अच्छा, तो तीन बटा पांच भाग कितने दिन में पूरा करेगा? पूरा काम वो पंद्रह दिन में कर रहा है, तो तीन बटा पांच भाग करना है। देखो तीन बटा पांच भाग, तो इस ये जो पूरा काम वो पंद्रह दिन में कर रहा है, अगर पूरा काम अगर पांच है तो अब उसको कितना करना है, केवल तीन ही करना है। तो ये पूरा काम के लिए वो पंद्रह दिन ले रहा है, भाई कितना गुना, तीन गुना ज्यादा। तो इस तीन काम के लिए वो कितना लेगा, तीन का तीन गुना ज्यादा यानी नौ दिन। सो ऑप्शन सी भाई nine days is the right answer. एक बार फिर से देखो भाई, ये पता चल गया वो पूरा काम पंद्रह दिन में करता है, लेकिन आपसे पूछा है कि भाई उस काम का तीन बटा पांच भाग ही उसको करना है, तो मैं ये कह सकता हूँ भाई पंद्रह को मैं गुणा कर दूंगा तीन बटा पांच से, कितना उत्तर आ जाएगा, नौ दिन। ठीक है, आप ऐसे भी कर सकते हो इसको। पूरा काम करने के लिए पंद्रह दिन, तो तीन बटा पांच भाग के लिए कितना, पंद्रह को गुणा कर दूंगा तीन बटा पांच से, चलो भाई नेक्स्ट, जॉन किसी काम के एक बटा दो भाग को तीन घंटे में करता है, जॉय शेष काम का एक बटा चार भाग एक घंटे में करता है और जॉर्ज शेष काम पांच घंटे में समाप्त कर देता है। यदि वे तीनों मिलकर काम करते तो काम कितने समय में समाप्त हो जाता? देखो भाई, जॉन तो कर रहा है एक बटा दो भाग, उसके बाद जो बच गया काम उसका एक बटा चार भाग कर रहा है जॉय, और उसके बाद जो काम बच गया वो कर रहा है जॉर्ज। तो अब काम जो है वो कुछ ऐसा मानो जिसका एक बटा दो करना भी बड़ा आसान हो और फिर उसका एक बटा चार फिर से करना और बड़ा आसान हो। तो मैं कहूंगा दो गुणा में चार कितना भाई, आठ। मैं मान लेता हूं आठ यूनिट टोटल काम था, ठीक है, मैंने मान लिया टोटल काम था आठ यूनिट। इसमें से जॉन ने कितना किया, एक बटा दो भाग, तो आठ का एक बटा दो कितना होता है भाई, चार यूनिट। ये किसने किया, जॉन ने, ठीक है। फिर अब शेष का एक बटा चार भाग किसने किया, जॉय ने, जॉय। अब शेष बच कितना गया भाई, आठ में से चार यूनिट तो जॉन ने कर लिए, बच गए चार। अभी चार का एक बटा चार कितना होता है भाई, एक, यानी एक यूनिट काम किया जॉय ने। तो आठ में से चार जॉन ने कर लिए, एक जॉय ने कर लिए, तो बच गया जॉर्ज। जॉर्ज ने कितने किए होंगे भाई, तीन यूनिट काम, ठीक है, चार और एक पांच, आठ में से पांच गए, तीन यूनिट काम किए जॉर्ज ने। अब जॉन ने तो यहाँ पे लिए थे तीन घंटे, जॉय ने लिया था यहाँ पे एक घंटा और जॉर्ज ने लिए थे यहाँ पे पांच घंटे, ठीक है। चार यूनिट काम करने के लिए जॉन ने तीन घंटे लिए, तो अगर जॉन को पूरा काम करना होता पूरे के पूरे आठ यूनिट, तो जॉन पूरा काम कितने टाइम में कर देता भाई? भाई चार यूनिट के लिए तीन घंटे ले रहा है तो आठ यूनिट के लिए छह घंटे लेता। जॉय एक यूनिट के लिए एक घंटा ले रहा है तो आठ यूनिट के लिए जॉय को आठ घंटे लगते हैं। जॉर्ज तीन यूनिट के लिए पांच घंटे ले रहा है तो आठ यूनिट के लिए कितने भाई, मैं कहूंगा पांच बटा तीन गुणा में आठ, तो पांच बटा तीन गुणा में आठ कितना मिल जाएगा भाई, चालीस बटा तीन। यानी जॉर्ज अगर काम करता तो उसको चालीस बटा तीन घंटे लगते ये पूरा काम करने में। यानी अब सवाल ये हो गया, जॉन किसी काम को छह घंटे में, जॉय उसी काम को आठ घंटे में और जॉर्ज उसी काम को चालीस बटा तीन घंटे में कर सकता है, तो तीनों मिलकर उस काम को कितनी देर में करेंगे? तो इनका एल सी एम ले लो भाई, कितना, तीन को भूल जाओ, चालीस आठ और छह एक सौ बीस, ठीक है, एक सौ बीस बटा में छह कितना भाई, बीस हो गई क्षमता जॉन की, जॉय की हो गई पंद्रह और ये आ गया आपके पास नौ, ठीक है। तो अब इन तीनों की क्षमताएं आपको पता चल गई और काम है एक सौ बीस करवाना है, तो कितना समय लगेगा? देखो एक सौ बीस काम किस क्षमता से, बीस प्लस पंद्रह पैंतीस, पैंतीस और नौ चौवालीस, तो एक सौ बीस काम करवाना है चौवालीस की क्षमता से, तो एक सौ बीस बटा चौवालीस, चार से काट दो, कितना भाई, तीस बटा ग्यारह, तो तीस बटा ग्यारह इसका सही उत्तर हो जाएगा, जिसको मैं कह सकता हूं दो सही आठ बटा ग्यारह, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। चलिए भाई नेक्स्ट, ए किसी कार्य को बारह दिनों में और बी उसी कार्य को बीस दिनों में कर सकता है। यदि दोनों मिलकर पांच दिनों तक कार्य करें तो शेष कार्य सी द्वारा तीन दिनों में पूरा किया जाता है। अतः सी अकेले उस कार्य को कितने दिनों में पूरा करेगा? देखिए भाई, ए कर सकता है इसको बारह दिन में, बी इसको कर सकता है बीस दिन में। इनका एल सी एम कितना भाई? साठ। ए की क्षमता पांच, बी की क्षमता तीन। अब दोनों ने मिलकर पांच दिन तक काम किया तो पांच दिन में कितना काम कर देंगे? एक दिन में कर रहे हैं दोनों मिलकर पांच और तीन आठ, तो पांच दिन में कितना काम कर देंगे दोनों? पांच दिन का काम कितना हो जाएगा भाई? पांच दिन का काम आठ की क्षमता से चालीस यूनिट काम हो गया। अब चालीस यूनिट हो गया, टोटल कितना था साठ। अब बचा हुआ सी ने किया तो सी ने बीस यूनिट काम किया, बीस यूनिट बच गया, साठ में से चालीस गया, बीस बच गया, और ये सी ने तीन दिन में पूरा कर दिया। ठीक है, तो सी ने तीन दिन में पूरा किया बीस यूनिट काम, तो सी की क्षमता कितनी होगी भाई? सी की एफिशिएंसी होगी बीस बटा में तीन। ठीक है, बीस बट बीस यूनिट काम कर रहा है तीन दिन में, तो क्षमता बीस बटा तीन होगी उसकी। तो पूछा यह है कि सी अकेले उस कार्य को कितना दिन में पूरा करेगा। अब पूरा साठ यूनिट अगर सी से ही करवाएं तो सी कितना समय लेगा? मैं कहूंगा साठ बटा में बीस बटा तीन, जो कि इसकी क्षमता है, कितना मिल जाएगा भाई? नौ दिन। सो ऑप्शन बी भाई nine days is the right answer. चलिए भाई नेक्स्ट, ए किसी काम को अठारह दिन में कर सकता है, उसने बारह दिन काम किया और शेष काम बी ने आठ दिन में पूरा किया, तो बी अकेले पूरे काम को कितने दिन में समाप्त कर सकता था? देखो भाई, ए अठारह दिन में कर सकता है और उसने बारह दिन काम कर लिया, अब जो काम बच गया वो बी ने किया। अगर वो बी नहीं करता बचा हुआ काम, अगर ए ही करता तो ए को कितने दिन और लगते? भाई अठारह दिन काम आ, करने से पूरा होता है ए के द्वारा, बारह दिन वो कर चुका था, यानी छह दिन और लगा रहता ए तो काम हो जाता। यानी ए का छह दिन का काम बी ने किया और कितने दिन में किया? बी ने शेष काम आठ दिन में पूरा किया। तो मैं कहूंगा ए के छह दिन का काम बराबर है बी के आठ दिन के काम के। सो मैं यहां से ए और बी की क्षमताओं का अनुपात निकाल सकता हूं, कितना भाई? आठ अनुपात छह, जो कि होता है चार अनुपात तीन। ठीक है, तो उसने पूछा बी अकेले पूरे काम को कितने दिन में समाप्त कर सकता था। अब देखो भाई, ए अठारह दिन लेता है, ए की क्षमता कितनी है? चार, तो काम कितना हो गया भाई टोटल? अठारह गुणा में चार। लेकिन ये काम बी से करवाना है तो बी की क्षमता है तीन, तो इस कार्य को भाग दे दिया बी की क्षमता से, तो बी का समय मिल गया मुझे, कितना मिल जाएगा भाई? चौबीस। तो चौबीस दिन, option B is the right answer. ठीक है, या फिर आप ये भी कर सकते हो कि देखो जब आपको इनकी क्षमताओं का अनुपात पता चल गया चार अनुपात तीन, तो मैं ऐसे कह सकता हूं इनके समय का अनुपात कितना होगा भाई? तीन अनुपात चार। लेकिन ए तीन नहीं, ए तो अठारह दिन लेता है भाई, छह गुना ज्यादा, तो मैं कहूंगा बी भी चार नहीं, चार का छह गुना ज्यादा चौबीस दिन लेगा। ठीक है, चलो भाई नेक्स्ट, पंद्रह आदमी किसी काम को चालीस दिन में कर सकते हैं, पांच आदमी कितने दिन बाद काम छोड़कर जाएं कि काम कुल पैंतालीस दिन में पूरा हो जाए। देखो भाई काम इसमें आप क्या मानोगे, पंद्रह आदमी चालीस दिन में कोई काम पूरा कर रहे हैं तो क्षमता गुना में समय कार्य होता है। मैं कहूंगा पंद्रह गुना में चालीस, तो कार्य मैंने मान लिया कितना भाई, छह सौ यूनिट। अब पांच आदमी कुछ दिन के बाद काम छोड़कर चले गए, तो यानी कि स्टार्टिंग में मैंने मान लिया कि भाई एक्स दिन के बाद ये लोग काम छोड़कर गए हैं, तो शुरू के एक्स दिन तक तो पूरे पंद्रह आदमियों ने काम किया, तो पंद्रह आदमियों ने एक्स दिन तक काम किया। फिर अब टोटल काम पैंतालीस दिन में कंप्लीट हुआ है, तो अब एक्स दिन तक का तो काम हो गया, अब कितने दिन और बच गए, पैंतालीस में से एक्स घटा दो, इतने दिन और बच गए। अब ये बचे हुए दिनों में कितने लोगों ने काम किया भाई, पांच आदमी चले गए तो केवल दस आदमी ही बचे, यानी अब दस आदमियों ने बचे हुए जो पैंतालीस माइनस एक्स दिन है तक काम किया, और ये बराबर दे रखा है आपको छह सौ के, छह सौ यूनिट काम है। भाई पंद्रह आदमियों ने एक्स दिन तक काम किया और फिर दस आदमियों ने पैंतालीस माइनस एक्स दिन तक काम किया, तो टोटल पैंतालीस दिन हो गए और ये पैंतालीस दिन में काम हो गया छह सौ यूनिट। तो यहां से आप सोल्व कर लो, आपको मिल जाएगा ये पंद्रह एक्स, यहां से माइनस का दस एक्स मिलेगा, तो आपको मिल जाएगा पांच एक्स प्लस में चार सौ पचास बराबर छह सौ। तो एक्स कितना आ जाएगा भाई, एक सौ पचास बटा में पांच यानी तीस। तो ऑप्शन सी भाई तीस is the right answer. उसने पूछा क्या था, पांच आदमी कितने दिन बाद काम छोड़कर जाए, तो मैंने माना भाई एक्स दिन के बाद वो काम छोड़कर गए हैं, तो यानी कि पंद्रह आदमियों ने तीस दिन तक काम किया और उसके बाद दस आदमियों ने पंद्रह दिन तक काम किया, तो छह सौ यूनिट काम पूरा हो गया। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, इसके बाकी के क्वेश्चंस अपन अगली वीडियोस में करेंगे। तब तक के लिए okay, tata, take care, bye bye.